हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे सीबीएसई बोर्ड परीक्षा 2021 के भाग घ यानी कि पार्ट डी में आने वाले आठ नंबर के जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ऐसे जो प्रश्न तीन आपसे पूछे जाते हैं, लेकिन नए पैटर्न के हिसाब से सभी क्वेश्चंस जो हैं उनमें एक एक इंटरनल चॉइस है, तो टोटल छः क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो इस तरह के छः क्वेश्चन इस वीडियो में हम आपके पास लेके आए हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आठ नंबर के question question number twenty four, twenty five और ट्वेंटी सिक्स आएंगे। तो इसमें सभी में एक एक आपको इंटरनल चॉइस होगी। तो पहला जो है ट्वेंटी फोर्थ का जो क्वेश्चन है, जैन धर्म के सबसे मुख्य विचार का वर्णन कीजिए और भारतीय चिंतन पर उसके प्रभाव का भी वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि जैन धर्म की मुख्य शिक्षाएं निम्नलिखित हैं। तो पहला जो इनकी शिक्षा है वो है अहिंसा। महावीर जो है वो अहिंसा में विश्वास करते थे। उनके अनुसार मनुष्य, जानवर और पेड़ पौधों को, कीड़े मकोड़ों को भी नहीं मारना चाहिए और वह पत्थर, चट्टान, जल में भी जीवन को मानते थे। उनके अनुसार जो निर्जीव वस्तुएं जिन्हें हम मानते हैं, पत्थर, चट्टान, जल वगैरह, वो भी प्राणवान हैं और अर्थात उनके अनुसार जो है संपूर्ण विश्व जो है वो प्राणवान है। और इस प्रकार जीवों के प्रति अहिंसा जो थी वो जैन दर्शन का केंद्र बिंदु थी। और दूसरा जो उनकी मुख्य शिक्षा है जैन धर्म की, वो इस प्रकार है कि कर्म सिद्धांत जो है वो जैन मान्यता के अनुसार जन्म और पुनर्जन्म का चक्र वो कर्म द्वारा निर्धारित होता है। यानी कि आपके कर्म डिसाइड करते हैं कि आपका जन्म होगा किस रूप में होगा या पुनर्जन्म होगा तो किस रूप में होगा। तो कर्म के चक्र से मुक्ति के लिए त्याग और तपस्या की आवश्यकता होती है। तो ये उनकी एक मेन फिलॉसफी है जैन धर्म की कि अगर आप कर्म सिद्धांत जो है उन चक्र से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आपको कठिन त्याग और तपस्या से गुजरना पड़ेगा। त्याग और तपस्या, तो कर्म के चक्र से मुक्ति के लिए संसार का त्याग तो संभव है और इसीलिए मुक्ति के लिए जो है विहारों में निवास करना जैन धर्म का एक अनिवार्य नियम बन गया, क्योंकि उनके अनुसार जो है कर्म चक्र से मुक्ति के लिए संसार को भी त्यागना पड़ेगा। तो संसार को त्याग कर जो है वो विहारों में निवास करते थे। तो जैन साधु और साध्वियों को पंच महाव्रत का भी पालन करना पड़ता था और ये पंच महाव्रत जो थे वो इस प्रकार थे। पहला है कि सत्य यानी कि झूठ ना बोलना, दूसरा है अहिंसा यानी कि हत्या ना करना, तीसरा अस्तेय यानी कि चोरी ना करना, चौथा है अमृषा यानी कि ब्रह्मचर्य, और पांचवा जो है वो है अपरिग्रह यानी कि आवश्यकता से अधिक धन का संग्रह ना करना।
अब इसके बाद जो अगला जो पार्ट था इसका कि इसका भारतीय चिंतन पर क्या प्रभाव पड़ा, तो उसका उत्तर इस प्रकार एक है, नम डाल के या बी डाल के आप इसको आंसर देंगे कि जैन दर्शन द्वारा अहिंसा और त्याग के सिद्धांत ने संपूर्ण भारतीय चिंतन को प्रभावित किया। उदाहरणार्थ महात्मा गांधी ने अहिंसा और सत्य के सिद्धांत को अपनाया और उनका जो सत्याग्रह नाम से जो उन्होंने आंदोलन किए, वो सत्याग्रह जो है दो सिद्धांतों पर आधारित था। इसी के बल पर वह न केवल दक्षिण अफ्रीका बल्कि भारत में अपने आंदोलन में भी सफल रहे। यानी कि उनका जो सत्याग्रह था वो दो सिद्धांतों अहिंसा और त्याग पर आधारित था। तो उन्होंने अपने जीवन पर्यंत इन सिद्धांतों का पालन किया था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जैन दर्शन के दो मुख्य जो सिद्धांत हैं, अहिंसा और त्याग, वो भारत की आज़ादी की लड़ाई में भी गांधी जी द्वारा, हमारे राष्ट्रपिता द्वारा काम में लिए गए थे। आज भी हमारी विदेश नीति का एक प्रमुख अंग है कि हम परमाणु शक्ति से संपन्न होते हुए भी किसी भी देश के विरुद्ध बल का प्रयोग करने की शुरुआत नहीं करते हैं। तो आज भी हम परमाणु संपन्न होते हुए किसी देश के विरुद्ध बल प्रयोग की शुरुआत नहीं करते। तो ये हमारी जो है विदेश नीति में जो हमने अहिंसा को और अपनाया है तो उसकी वजह जो है जैन दर्शन भी है। क्वेश्चन नंबर 24 का अथवा वाला भाग, यानी कि इसी का दूसरा क्वेश्चन जो चॉइस में आपको मिलेगा वो इस प्रकार है कि तुम सब अपने लिए खुद ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद ही अपने कर्म का रास्ता ढूंढना है। इस कथन के आधार पर बुद्ध की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो यहाँ जो उत्तर इसका बनता है कि बुद्ध की शिक्षाएँ कहानियों से उद्घृत की गई हैं और ये कहानियाँ जो हैं सुत्त पिटक में मिलती हैं। जैसा कि आप जानते हैं सुत्त पिटक जो है वो इनका प्रमुख ग्रंथ है, बुद्ध से जुड़ा हुआ, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ एक प्रमुख ग्रंथ है सुत्त पिटक। और इसमें जो है महात्मा बुद्ध की अलौकिक शक्तियों का वर्णन किया गया है इन कहानियों के माध्यम से। दूसरा जो है कि इससे पता चलता है कि बुद्ध ने किस प्रकार कारण और मृत्यु की चर प्रकृति और विवेक और तर्क के आधार पर लोगों को समझाने का प्रयास किया। उदाहरण के लिए जब एक मरे हुए बच्चे की शोकमग्न माँ बुद्ध के पास आई तो उन्होंने बच्चे को जीवित करने के बजाय उस महिला को मृत्यु के अवश्य भावी होने की बात समझाई। यानी कि उन्होंने उन्हें समझाया कि मृत्यु तो हर जीव को जिसने जन्म लिया है वो अवश्य आएगी। तो इस आधार पर उन्होंने जैसे भेजा था कि इसे ऐसे घर से भिक्षा मांग कर लाओ जो जहाँ पर किसी की मृत्यु ना हुई हो। तो वो महिला जिस जिस घर में भी गई वहाँ पर सभी ने बताया कि हमारे घर में तो ये मर गया है या वो मर चुका है। तो इस तरह से उन्हें एक भी ऐसा घर नहीं मिला जहाँ आज तक कोई मृत्यु ना हुई थी। तो इस तरह से उन्होंने उनको ये बताया कि मनुष्य जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु अवश्य होगी।
तो ये कथाएँ आम जनता की भाषा में क्योंकि रची गई थी, इसीलिए उन्हें आसानी से समझा भी जा सकता था। तीसरा जो है, महात्मा बुद्ध की शिक्षाएँ जो हैं वो निम्नलिखित थी। तो पहली शिक्षा है कि विश्व अनित्य है और लगातार बदल रहा है, यानी कि विश्व जो है वो चेंजेबल है, वो एक जैसा नहीं रहता है, वो बदलता रहता है। यह आत्मविहीन है क्योंकि यहाँ कुछ भी स्थायी या शाश्वत नहीं है। इस क्षणभंगुर संसार में दुख मनुष्य के जीवन में अंतर्निहित तत्व है। और तीसरा है, मनुष्य घोर तपस्या और विषय आसक्ति के बीच का मध्यम मार्ग अपनाकर संसार के दुखों से मुक्ति पा सकता है। यानी कि विषय आसक्ति का मतलब है कि सांसारिक जो सुखों की तरफ जो आकर्षण है और के बीच में जो घोर तपस्या है, इनके बीच का मध्यम मार्ग अपनाना चाहिए और उस तरह से मध्यम मार्ग को अपनाकर संसार के दुखों से मुक्ति पाई जा सकती है। और चौथा है जो उनकी शिक्षा थी कि बौद्ध धर्म की प्रारंभिक जो परंपरा में भगवान का होना या ना होना अप्रासंगिक था, अर्थात वो ईश्वर के अस्तित्व के बारे में कुछ नहीं कहता। तो शुरू में जो बौद्ध परंपराओं में ईश्वर का होने ना होने के बारे में कुछ स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया था। और पांचवा है कि बुद्ध ने राजाओं और गृहपतियों को, यानी कि जो गृहस्वामी थे, जो सांसारिक जीवन में गृहस्थ थे, उनको दयावान और आचरणवान होने का परामर्श दिया था। इसके अलावा बुद्ध ने जीवन मृत्यु के चक्र से मुक्ति, आत्मज्ञान और निर्वाण के लिए व्यक्ति केंद्रित हस्तक्षेप और सम्यक कर्म पर बल दिया। उन्होंने अपने शिष्यों को अंतिम निर्देश में कहा, तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद ही अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है। और इसी का खै पार्ट है कि बुद्ध की शिक्षाएँ किस प्रकार आज के संदर्भ में जो है, तो बुद्ध की उपरोक्त शिक्षाओं से स्पष्ट होता है कि उन्होंने अच्छे आचरण और नैतिक मूल्यों को महत्व दिया। उनके अनुसार अष्टांगिक और मध्यम मार्ग अपनाकर मनुष्य जो है संसार के दुखों से मुक्ति पा सकता है। इसके लिए मनुष्य के विचार, आजीविका, दृष्टि आदि शुद्ध होने चाहिए और ये सब बातें जो है सम्यक विचार, सम्यक आजीविका, सम्यक दृष्टि आदि जो होने चाहिए वो उन्होंने उसकी शुद्धता पर जो है विशेष बल दिया। और तीसरा जो गह पार्ट है कि प्रारंभिक बौद्ध मत में निर्वाण प्राप्त करने के लिए व्यक्तिगत प्रयासों को महत्व दिया गया और क्योंकि बुद्ध के अनुसार जो है स्वयं कोशिश किए बगैर जो है निर्वाण प्राप्त नहीं किया जा सकता। किसी जो ऐसे अवतार की कल्पना नहीं करनी चाहिए जो आकर हमारे को मुक्ति का मार्ग दिखाए। तो उन्होंने सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य आदि का पालन करने पर बल दिया। तो इस प्रकार जो है सब नियमों, जिन्हें शील भी कहते हैं, तो इन शीलों का पालन करने के लिए व्यक्तिगत प्रयास आवश्यक हैं, ऐसा उन्होंने बल दिया। और बौद्ध मत में निर्वाण प्राप्ति में इसका विशेष महत्व है। अब क्वेश्चन नंबर 25 है कि उन अनुष्ठानों और रीतियों का वर्णन कीजिए जिनका संबंध महानवमी डिब्बा से जुड़ा हुआ है, जो विजयनगर साम्राज्य के शाही केंद्र की एक विशाल संरचना थी। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि महानवमी डिब्बा का नाम उसके मंच की डिब्बानुमा यानी कि घनाभ के आकार की जो आकृति है और यहाँ पर जो मनाया जाने वाला त्यौहार है महानवमी, तो महानवमी का त्यौहार ये क्योंकि यहाँ मनाया जाता था तो उसी की वजह से डिब्बानुमा आकृति और महानवमी के त्यौहार से जुड़ा होने के कारण इसे महानवमी डिब्बा कहा गया। तो ये राजा का भवन नाम की एक संरचना है, यानी कि राजकीय भवन जहाँ था, तो उसके अंत क्षेत्र में सबसे विशाल ये दो संरचनाएं हैं। तो वो दो जो प्रभावशाली मंच हैं वो पहला है कि सभा मंडप और दूसरा है महानवमी डिब्बा। तो यहाँ महानवमी डिब्बे की बात करें उसके आकार की, तो ये 11,000 वर्ग फीट के आधार वाला है, यानी कि इसकी लंबाई गुणा चौड़ाई का आधार का जो क्षेत्रफल है वो 11,000 वर्ग फीट के आधार का है और इसकी ऊंचाई जो है वो 40 फीट की है। तो इस तरह से एक विशाल मंच है ये, और इसमें जुड़े जो महत्वपूर्ण अनुष्ठान होते थे वो निम्नलिखित हैं। पहला ये है कि संभवतः सितंबर और अक्टूबर के शरद मासों में मनाए जाने वाले हिंदुओं के 10 दिवसीय प्रायद्वीपीय त्यौहार महानवमी यहाँ पर निष्पादित होता था। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 10 दिन का त्यौहार मनाया जाता है हिंदुओं द्वारा महानवमी का। इसमें जो है अलग-अलग भारत के भागों में अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है। जैसे उत्तर भारत में जो है ये दशहरे के रूप में, और जो बंगाल में जो काली पूजन के नाम से, और प्रायद्वीपीय भारत जो है यानी कि जो दक्षिण भारत का भाग है उसमें जो ये त्यौहार है महानवमी के रूप में मनाया जाता था। तो यहाँ पर इस अवसर पर विजयनगर के शासक अपने रुतबे, ताकत और अधिराज्य का प्रदर्शन करते थे। वो अपना स्ट्रेंथ दिखाते थे, अपनी ताकत दिखाते थे और अपना जो रुतबा होता था और आसपास के राज्यों पर जो उनका रोबदाब होता था उसको दिखाते थे। इस अवसर पर धर्मानुष्ठानों में मूर्ति की पूजा होती थी, राज्य के अश्व की भी पूजा की जाती थी और साथ ही भैंसे या किसी अन्य जानवर की या उनकी बलि जो है इसमें सम्मिलित होती थी। यानी कि जो यहाँ अनुष्ठान होते थे उनमें मूर्ति की पूजा होती थी, राजा का जो राज्य का अश्व होता था, घोड़ा होता था, उसकी पूजा की जाती थी और भैंसे या किसी अन्य जानवर की बलि भी दी जाती थी। तो नृत्य, कुश्ती आदि प्रतिस्पर्धाओं में लोगों को अपनी प्रतिभा को दिखाने का अवसर मिलता था। यानी कि यहाँ जो सांस्कृतिक प्रोग्राम होते थे उनमें नृत्य वगैरह तो होते ही, साथ ही साथ कुश्ती जैसे कुछ खेल प्रतियोगिताएँ भी होती थी जहाँ पर लोग आकर अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करते थे। और सैनिकों की शोभा यात्रा या इस तरह से आप कह सकते हैं कि परेड जैसी 26 जनवरी पे की जाती है तो उस तरह से सैनिकों की शोभा यात्रा होती थी। प्रमुख नायकों और अधीनस्थ राजा जो थे, जिन्होंने अधीनता स्वीकार कर रखी थी विजयनगर की, उनके द्वारा राय और उनके अतिथियों को दी जाने वाली भेंट जो है, राय के वैभव और शक्ति का प्रतीक थी। और नायकों की सेना का खुले मैदान में आयोजित समारोह में राय द्वारा निरीक्षण किया जाता था, जो उनकी परेड की जो वो निरीक्षण करते थे, उससे उनके सेना पर जो नियंत्रण की जो है वो सूचक होती थी। तो इस तरह से ये पता लगता था कि राय जो है वो सेना के सबसे प्रमुख व्यक्ति हैं, तभी वो उसका निरीक्षण करते थे। तो धार्मिक जो अनुष्ठान होते थे उनमें राजा और प्रजा की धार्मिक प्रवृत्ति की भी जानकारी मिलती है कि उनकी धार्मिक प्रवृत्तियाँ किस प्रकार की थी। और इस अवसर पर नायक राय के लिए बड़ी मात्रा में भेंट और नियत कर भी लेकर आते थे, यानी कि वो उनके लिए गिफ्ट्स लाते थे, भेंटें लेके आते थे। और जो साल भर का जो टैक्स होता था, कर होता था, जो फिक्स किया गया नियत कर होता था, वो भी इस अवसर पर ना, जो नायक लोग होते थे वो राय को भेंट करते थे। और क्वेश्चन नंबर 25 है कि विरूपाक्ष मंदिर और विट्ठल मंदिर की विशेषताओं का वर्णन कीजिए जो कि विजयनगर साम्राज्य के राजकीय केंद्र में विद्यमान है। तो यहाँ पर जो है आपको विरूपाक्ष मंदिर का भी चित्र दिखाया गया है। तो वैसे प्रश्न का उत्तर देते समय इसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, लेकिन सिर्फ आपको उसके आपके सामने एक बार प्रत्यक्ष रूप से वो आ जाए ताकि उसके विशेषताओं को जब हम वर्णन करें तो आप उसको आसानी से लिख सकें, इसलिए इस चित्र को यहाँ पर दिखाया गया है। तो इसका उत्तर है कि विरूपाक्ष मंदिर जो है एक पुराना मंदिर है जो कि भगवान शिव को समर्पित है, जिसका विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के बाद विस्तार हुआ। यानी कि जो ये विरूपाक्ष मंदिर है इस ये भगवान शिव के को समर्पित है, यानी कि ये शिव मंदिर है। और इसका विस्तार जो है जैसे जैसे विजयनगर साम्राज्य बढ़ता गया और विकास पाता गया, उसी के साथ साथ इसका भी धीरे धीरे क्रमिक रूप से विकास होता गया। और मुख्य मंदिर के सामने के हॉल का निर्माण जो है वो कृष्णदेव राय ने अपने राज्य आरोहण के समय किया था। यानी कि जब कृष्णदेव राय राजगद्दी पर बैठे थे तो उन्होंने इस मंदिर के सामने एक हॉल है उसका निर्माण करवाया था। और तीसरा जो है कि हॉल को बड़ी खूबसूरत नक्काशीदारी खंभों से सजाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इनके खंभे जो हैं यहाँ पर इसमें नक्काशीदार खंभों को बनाया गया है। तो ये जो है खंभे उन्होंने बनवाए थे। और गोपुरम जो होता है, जो प्रवेश द्वार होता है, उसका निर्माण किया जाता था, जिससे दूर से ही मंदिर के होने का संकेत मिल जाता था। गोपुरम यानी कि जो मंदिर के प्रवेश द्वार हैं बहुत ऊंचे बनाए जाते थे, जिससे दूर से ही पता लग जाए कि ये एक बड़ा मंदिर है। तो इससे शासकों की ताकत और उस समय की तकनीक आदि के बारे में भी पता चलता है। इसके अलावा मंदिर जो है वो उसमें मंडप और स्तंभों वाले गलियारों का भी निर्माण किया जाता था। तो इस तरह से आप देखते हैं कि मंदिर जो है उसमें मंडप भी थे, स्तंभ वाले गलियारे यानी कि गैलरीज भी इनमें होती थी। इसके अलावा मंदिर परिसर में रथ गलियां जो थी वो मंदिर के गोपुरम से सीधी रेखा में जाती थी, यानी कि जो मंदिर का जो मेन गेट होता था, एंट्रेंस होती थी, वहाँ से जो सीधी सड़कें 90 डिग्री के कोण पर जाती थी। तो ये रथ गलियाँ इसलिए कहलाती थी कि इन पे आसानी से बड़े जो है रथ चल सकते थे। इनके दोनों ओर स्तंभों वाले मंडप होते थे, जहाँ पर व्यापारी लोग जो है उन मंडपों पे अपनी दुकानें लगाते थे। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो मंदिर के सामने जो गलियां जाती थी तो वो काफ़ी चौड़ी होती थी। उनके जो है दोनों तरफ जो है वो मंच या मंडप बने हुए होते थे स्तंभों वाले, यानी कि खंभे के तरह के छत उन पे डली होती थी। और उसके जो वो मंडप जो होते थे उन पे व्यापारी जो है अपनी दुकानें लगाते थे। इसके अलावा केंद्रीय मंदिर जो है वो गर्भगृह कहलाता था। जो मंदिर का जो मेन भाग है, सेंट्रल पार्ट है, वो गर्भगृह कहलाता है, जहाँ मूर्ति की स्थापना की जाती है। और मंदिर के सभागारों का जो प्रयोग है वो विविध प्रकार के कार्यों के लिए होता था। उनमें से कुछ ऐसे थे जिनमें देवी देवताओं की मूर्तियां संगीत, नृत्य और नाटकों के विशेष कार्यक्रमों को देखने के लिए रखी जाती थी। और आठवां जो पॉइंट है वो ये है कि अन्य सभागारों का प्रयोग देवी देवताओं के विवाह के उत्सव पर आनंद मनाने और कुछ का प्रयोग देवी देवताओं को झूला झुलाने के लिए होता था। इस अवसर पर विशिष्ट मूर्तियों का प्रयोग होता था जो छोटे केंद्रीय देवताओं की देवताओं में स्थापित मूर्तियों से भिन्न होती थी।
इसके अलावा नौवां पॉइंट जो है वो यह भी संभव है कि विजयनगर के स्थान का चयन यहाँ विरूपाक्ष और पंपा देवी के मंदिरों के अस्तित्व से प्रेरित था। यहाँ तक विजयनगर के शासक भगवान विरूपाक्ष की ओर से शासन करने का दावा करते थे। जैसा कि आप जानते हैं, भगवान विरूपाक्ष यानी कि जो शिव थे, जिनको विरूपाक्ष के नाम से यहाँ जाना जाता है, तो उनके प्रतिनिधि के रूप में वो शासन कर रहे थे, ऐसा विजयनगर के शासक दावा करते थे और अपने आप को देवीय राजा के रूप में स्थापित कर रहे थे। तो शासक का देवताओं से अपने गहन संबंधों के संकेतक के रूप में, यानी कि इंडिकेशन के रूप में जो वो विरुद्ध का इस्तेमाल करते थे, वो विरुद्ध जो है हिंदू सूरत राणा का प्रयोग करते थे। तो इस विरुद्ध हिंदू सूरत राणा का वो प्रयोग करके देवताओं के साथ अपने गहरे संबंधों को बताते थे। विट्ठल मंदिर की बात करते हैं तो विट्ठल मंदिर जो है प्रमुख देवता है यहाँ के विट्ठल हैं, जो सामान्यतः महाराष्ट्र में पूजे जाने वाले विष्णु का ही एक रूप हैं। तो इस मंदिर में कई सभागार हैं और रथ के आकार का एक अनूठा ये मंदिर है। इसकी शेप जो है एक रथ के आकार की है। और मंदिर परिसर की चारित्रिक विशेषता जो है यहाँ की रथ गलियाँ हैं जो मंदिर के गोपुरम से सीधी रेखा में जाती हैं। जैसा कि विट्ठल मंदिर की तरह ही आपको पहले जो हमने विरूपाक्ष मंदिर के बारे में बताया था कि वहाँ भी गोपुरम से सीधी रेखा में सड़कें जो रथ गलियाँ हैं वो जाती थी और इन गलियों का फर्श जो है वो पत्थर के टुकड़ों से बनाया गया था और इसके दोनों ओर स्तंभों वाले मंडप थे जहाँ पर व्यापारी जो है अपनी दुकानें लगाया करते थे। तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो पहला भाग है, क्योंकि इंटरनल चॉइस के साथ दो क्वेश्चन आते हैं, तो उसमें पहला जो क्वेश्चन है कि उन स्रोतों का वर्णन कीजिए जिनमें गांधी जी का राजनीतिक जीवन और भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का निर्माण होता है। तो इसका उत्तर इस प्रकार है कि विभिन्न प्रकार के स्रोत जिनमें गांधी जी का राजनीतिक जीवन और भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का निर्माण होता है वो निम्नलिखित हैं। तो वो जो थे वो ये थे। तो पहला जो है वो है कि सार्वजनिक स्वर और निजी लेखन, यानी कि public voice and private writing. दूसरा है छवि गढ़ना, जो कि आत्मकथाओं के माध्यम से की जाती है। और तीसरा है कि पुलिस की नज़र में, यानी कि जो पुलिस द्वारा सरकारी रिपोर्ट्स बनाई गई थी उनसे जो इसके बारे में पता लगता है। और चौथा जो है वो अखबार यानी कि न्यूज़पेपर्स। और पांचवा जो है विदेशी पत्र पत्रिकाएँ। तो इन पांच तरीकों से जो है हम गांधी जी के राजनीतिक जीवन को देखते हैं। तो यहाँ पहला जो है सार्वजनिक स्वर और निजी लेखन में है, तो इसमें जो क्या भाग है वो इसमें है कि महात्मा गांधी और उसके सहयोगियों व प्रतिद्वंदियों दोनों के समकालीनों के लेखन और भाषण आते हैं। यानी कि जो भी राजनीतिक उनके सहयोगी थे या प्रतिद्वंदी थे, उन्होंने जो भी उस समय में सब उस समय जो लेखन कार्य किया या भाषण दिए, वो उन सभी से जो है गांधी जी के बारे में जानने को मिलता है। और दूसरा जो है यानी कि ख भाग है कि इन लेख, लेखनों में हमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना पड़ता है। और वो ये थे कि ये लेखकों ने क्या लिखा कि उनका उद्देश्य क्या था, यानी कि वह किस उद्देश्य से लिखे गए हैं। और दूसरा ये है कि किसके लिए लिखे गए हैं, यानी कि भाषणों का उद्देश्य सार्वजनिक और पत्रों का व्यक्तिगत उद्देश्य होता है, तो वो किस उद्देश्य से लिखे गए इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए, तभी हम इनकी स्टडी कर पाएंगे। और अगला जो तीसरा है वो है कि गांधी जी जो है एक हरिजन नाम की एक पत्रिका प्रकाशित करते थे, तो उस अखबार में हरिजन नाम का जो अखबार था, ऐसे जो पत्रिका थी, उसमें जो है वो लोगों से जो मिलते थे उनके बारे में वो लिखते थे। तो नेहरू ने राष्ट्रीय आंदोलन में के दौरान उन्हें लिखे गए पत्रों का एक संकलन तैयार किया और उन्हें a bunch of old letters के नाम से, यानी कि पुराने पत्रों का पुलिंदा के नाम से प्रकाशित भी किया था। तो तीन इसका दूसरा जो पॉइंट है वो था छवि गढ़ना, यानी कि आत्मकथाएं। तो इसके अंतर्गत आत्मकथाएं महत्वपूर्ण हैं और उनमें निम्नलिखित बातों का ध्यान जो है रखना पड़ता है। और पहला है कि हम कैसे पढ़ते हैं और कैसे उनकी व्याख्या करते हैं, यानी कि जो आत्मकथाएं लिखी गई हैं उनको हमारा पढ़ने का नज़रिया कैसा है और किस तरह से हम उनको इंटरप्रिटेट करते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि आप उनकी छवि किस प्रकार से गढ़ सकते हैं। दूसरा ये है कि यह स्मृति के आधार पर लिखी गई हैं या जो है किसी तथ्यों के आधार पर लिखी गई हैं या याददाश्त के आधार पर लिखी गई हैं, तो वो बातें भी इस पर डिपेंड करती हैं। और तीसरा, ये क्या महत्वपूर्ण था क्या नहीं, ये भी बात है कि उसमें जो तथ्य दिए गए हैं उनमें से कितने तथ्य जो हैं वो महत्वपूर्ण हैं या वैसे ही तथ्य हैं, तो उनसे भी हमारे को देखना पड़ता है कि कौन से तथ्यों की जानकारी जो है उनकी छवि गढ़ने में की जाती है। और चौथा है कि क्या याद था या नहीं, यानी कि इच्छित स्मृति, यानी कि जो इच्छा अनुसार याद आए वो, या अनिच्छित विस्मृतियाँ, यानी कि जो हम भूल जाना चाहते हैं उन्हें इच्छा ना होते हुए भी ज़बरदस्ती भुला देना, इसको भी समझना ज़रूरी है। यानी कि अगर याददाश्त के आधार पर लिखा गया है तो ज़रूरी नहीं है कि सारी बातें जो हैं वो लिखी गई हों, हो सकता है कि कुछ बातों को जानबूझ के छोड़ दिया गया हो या कुछ बातों को मनगढ़ंत रूप में भी ऐड कर दिया गया हो।
तो तीसरा जो पॉइंट होता है वो क्या है, पुलिस की नज़र में यानी कि सरकारी रिपोर्ट्स जो होती हैं तो इनमें सरकारी रिकॉर्ड्स, पुलिस कर्मियों और अन्य अधिकारियों द्वारा लिखे गए पत्र, गोपनीय रिपोर्टें सम्मिलित होती हैं जो अब अभिलेखागारों में उपलब्ध हैं। इसके अलावा सरकारी ब्यौरे अपने कर्तव्य का पालन करते हुए एक विशेष उद्देश्य के लिए लिखे जाते हैं, जैसे पाक्षिक रिपोर्ट जो है एक पत्र की घटनाओं और स्थिति का वर्णन करती है ताकि उसके आधार पर सरकार कार्रवाई कर सके। साधारणतः इस प्रकार के सरकारी ब्यौरे अर्थात पुलिसकर्मी और अन्य अधिकारियों की रिपोर्ट जो है वो गोपनीय होती है। इनसे मिलने वाली सूचनाओं के अतिरिक्त मुख्य अधिकारी अपने विचार को भी सम्मिलित करते थे। जैसे नमक सत्याग्रह के समय अधिकारी यह मानने को तैयार ही नहीं थे कि गांधी जी को व्यापक समर्थन जो है मिलेगा। वो सोचते थे कि ये आंदोलन ऐसा ही है और थोड़े समय बाद जो है ये ख़त्म हो जाएगा और इसको इतना बड़ा जन समर्थन मिलेगा, ऐसी उन्हें कोई उम्मीद नहीं थी। तो रिपोर्ट में इस यात्रा को एक नाटक, एक कर्तव्य, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध आवाज़ उठाने के प्रति अनिच्छुक और शासन के अंतर्गत सुखी लोगों को गोलबद्ध करने का एक हताश कोशिश के रूप में प्रस्तुत किया गया, जबकि सत्य यह था कि दांडी यात्रा के साथ साथ गांधी जी की लोकप्रियता में वृद्धि हुई थी। चौथा जो है अखबार यानी कि न्यूज़पेपर कि अखबारों में गांधी जी की गतिविधियों का पूरा विवरण दिया जाता था। इससे पता चलता है कि भारतीय जनसाधारण गांधी जी के बारे में क्या सोचता था। उदाहरणार्थ असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी को गांधी बाबा, गांधी महाराज के नामों से पुकारा गया, यानी कि जनता के अंदर गांधी जी की छवि जो है एक महात्मा और एक संत की तरह थी। और परंतु यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि हर एक समाचार पत्र की अपनी खुद की एक राजनीतिक सोच होती है और उसी सोच के आधार पर अपना वो दृष्टिकोण रखता है और उसी हिसाब से जो है उस समाचार पत्र में समाचार प्रकाशित होते हैं। तो इस तरह से किसी समाचार पत्र की राजनीतिक सोच को भी ध्यान में रखना आवश्यक होता है। पांचवा जो है वो विदेशी पत्र पत्रिकाएँ हैं कि टाइम पत्रिका की गांधी जी पर और दांडी मार्च पर रिपोर्ट नमक यात्रा की प्रगति को भी एक स्रोत माना जाता है। अमरीकी समाचार पत्रिका टाइम को गांधी जी की कद काठी पर ही हँसी आती थी। वो उनको क्योंकि उनका बॉडी स्ट्रक्चर जो था वो काफ़ी कमज़ोर था, तो इसी का वो मजाक उड़ाया करते थे। और पत्रिका ने उनके तकुए जैसे शरीर यानी कि बिल्कुल पतले दुबले शरीर और मकड़ी जैसे पेड़ू का खूब मजाक उड़ाया था। तो वो जो है उनके शारीरिक बनावट को के जो है मजाक उड़ाया करते थे।
इस यात्रा की पहली रिपोर्ट में ही टाइम ने नमक यात्रा तक पहुँचने के विषय में भी शंका व्यक्त की थी और उन्हें लगता था कि ये नमक के जैसे साधारण सी वस्तु के लिए आंदोलन करके कामयाब नहीं हुआ जा सकता। लेकिन एक हफ्ते के बाद ही उनकी सोच जो है वो पूरी तरह बदल गई, जब उन्होंने देखा कि इस यात्रा को इतना भारी मात्रा में जन समर्थन मिल रहा है। तो इससे गांधी जी की राजनीतिक सोच के बारे में हमारे को पता चलता है कि गांधी जी की जो पकड़ थी वो भारतीय जनता पर कितनी मजबूत थी। क्वेश्चन नंबर 26 का जो अथवा वाला भाग है उसके लिए प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन सही मायने में एक जन आंदोलन था, सिद्ध करो। तो इसका उत्तर होगा कि पहला पॉइंट है कि भारत छोड़ो आंदोलन सही मायने में एक जन आंदोलन था। क्रिप्स मिशन की विफलता के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपना तीसरा बड़ा आंदोलन छेड़ने का निर्णय लिया और 8 अगस्त 1942 से शुरू इस आंदोलन को अंग्रेजों भारत छोड़ो का नाम दिया गया। हालांकि गांधी जी को फौरन गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन देश भर के युवा कार्यकर्ता जो थे वो हड़तालों और तोड़फोड़ की कार्रवाई के जरिए उन्होंने इस आंदोलन को चलाए रखा। तो इस तरह से जो आंदोलन था वो गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद जो नेतृत्वहीन हो गया था, लेकिन फिर भी लोगों के अंदर इतना उत्साह था कि उस आंदोलन को लगातार जारी रखा गया। नेताओं की अनुपस्थिति में भी इसमें अमीर, गरीब, ग्रामीण, स्त्री और पुरुष सबने बढ़ चढ़कर भाग लिया। और कांग्रेस में जयप्रकाश नारायण जैसे समाजवादी जो सदस्य थे वो भूमिगत होकर यानी कि अंडरग्राउंड होकर प्रतिरोध गतिविधियों में सबसे ज़्यादा सक्रिय थे। इसके अलावा जो है पश्चिम में सतारा और पूर्व में मेदिनीपुर जैसे कई जिलों में स्वतंत्र सरकार की स्थापना कर दी गई थी। और इस आंदोलन में विद्यार्थियों ने कॉलेज छोड़कर जेल का मार्ग अपना लिया। तो विद्यार्थी जो थे उन्होंने स्कूल कॉलेजों को छोड़ दिया और आंदोलन में अब बढ़ चढ़कर भाग लिया। तो इस तरह से जो जनता थी उसने इसके नेतृत्व जो है स्वयं संभाल लिया और अंग्रेज़ों ने आंदोलन को दबाने के लिए शक्ति का भी प्रयोग किया, परंतु वो उसमें असफल रहे क्योंकि अब ये एक जन आंदोलन बन चुका था। और जब कांग्रेस के नेता जेल में थे तो उस समय जिन्ना और मुस्लिम लीग के उनके साथी जो है अपना प्रभाव क्षेत्र फैलाने में लगे हुए थे। यानी कि जो जिन्ना और मुस्लिम लीग थे उन्होंने आंदोलन में भाग ना लेकर अपना प्रभाव क्षेत्र बढ़ाने की तरफ ही ध्यान दिया, यानी कि उन्होंने राजनीतिक नेतृत्व देने का प्रयास नहीं किया, यानी कि उन्होंने जिन्ना ने और मुस्लिम लीग ने इस आंदोलन को राजनीति अपना राजनीतिक नेतृत्व देने का प्रयास ना करके अपने प्रभाव क्षेत्र को बढ़ाने की ही प्रयास किए। इन्हीं सालों में लीग को पंजाब और सिंध में अपनी पहचान बनाने का मौका मिल गया, जहां अभी तक उसका कोई खास वजूद नहीं था। तो इस तरह से मुस्लिम लीग जो है अपना प्रभाव क्षेत्र जो पंजाब और सिंध में बढ़ाने में कामयाब रही गांधी जी की अनुपस्थिति के कारण। और इसका जो पांचवा पॉइंट है कि जून 1944 में जब विश्व युद्ध समाप्ति की ओर था तो गांधी जी को रिहा कर दिया गया और जेल से जो है निकलने के बाद उन्होंने कांग्रेस और लीग के बीच फासलों को पाटने के लिए जिन्ना का साथ कई बार वार्ता भी की। तो इस तरह से जिन्ना के साथ उन्होंने वार्ता करके इन दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस आ गए थे, जो मतभेद थे, उनको सुलझा कर देश की अखंडता को बनाए रखने का भरसक प्रयास किया था। तो इसके साथ ही ये वीडियो समाप्त होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप जो है इसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। शीघ्र ही मिलते हैं अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।